रंबल टंबल हिल इतने तल्लीन थे कि जब उन्होंने एक जोर की बीब सुनी तो वो चौक गए ये है आंटी मैरी जो उसकी आकरशक पीली कार में थी बच्चे उससे हमें चिलाए क्या हम पिक्निक के लिए चलते हैं बच्चों ये पी हमें बहुत मज़ा आने वाला है बच्चे खुशी से उचल पड़े लेकिन हम कहां जा रहे हैं? तुम्हें पता है जब मैं तुम्हारी ही उम्र की थी तब मैं पिक्निक के लिए रंबल टंबल हिल पर जाती थी रंबल टंबल हिल? ये कहा है? और वो इसे रंबल टंबल पाड़ी क्यों कहते हैं? क्या ये मैक्स के पेट की तरह गड़गडा हिट करता है? अरे नहीं आईए इसके बारे में जानते हैं मैक्स और टैमी चाची मेरी की गाड़ी में बहुत एक खुशी से रंबल टंबल हिल की तरफ जाने लगे वो जल्द ही पहाडी की तलहटी में पहुँच गए और हरे भरे रास्ते से उन्होंने पहाडी की उंचाई पर चढ़ना शुरू कर दिया हर जगा हरी भरी जाडियां थी चाची मैरी अपना काम करने के लिए चली गई यहाँ देखो बच्चों हमारे समान को रखने के लिए एक आदाश स्थान और यहाँ पर एक बेंच पी है अच्छाई धेरे नहीं हम पिकनिक में गुडियों को ले आना तो भूली गए बच्चों तुम ये सब चुनता मत करो ये है देखो जैसा कि मैजिक द्वारा बैक पैक दिखाया गया है उन्होंने बैक पैक को पहाड़ी की चोटी तक ले जाने के लिए पूरी कोशिश की ओ आन्टी आप सब कुछ सोचती है आन्टी मैरी ने बैक पैक खोला और बच्चों को सैंडविच दिया हरे ये हमारा पसंदीदा सैंडविच है बस इतना ही नहीं मेरे पास आप लोगों के लिए और भी कुछ है दोनों बच्चों ने उच्सुकता से देखा क्योंकि आन्टी मैरी ने अपने बैक से एक विशाल डार्क चोको केक निकाला ये अब तक का सबसे बड़ा चोकलेट केक है आन्टी मैरी बहुत खुश थी कि बच्चों को केक बहुत पसंद था बहुत भड़िया अब हम सभी को एक कब करमा गरम चाय चाहिए ऐसा कहकर वो अपने बैग में माचीस धूनने लगी माचीस कहा गई होगी मुझे यकीन है कि मैंने इसे अपने बैग में रखा था मैक्स और टैमी ने मददगार होने की कोशिश की आंटी मैरी चिंता मत करो हम जानते हैं कि आग कैसे बुझानी है हमें बस कुछ चड़े चाहिए बच्चे जमीन पर कुछ चिपक से गए मैक्स ने एक दूसरे के खिलाफ लाठी बरसाई उसने ऐसा धमाका किया कि टैमी खासा घायल हो गया और अच्छानक छड़े हिल गई टैमी टैमी क्या तुमने देखा लाठी ये हिल गई हाँ बेलकुल इतनी मैने स्रीवडाने पर तो हिलेगी टैमी ने गुस्से से कहा तब उनके पैरों तले जमीन ही खिसक गई टैमी क्या तुमने गड़गडा हट सुनी और ये निश्चेत रूप से मेरे पेट से नहीं थी मैक्स अब थोड़ा सा डर गया गड़गडा हट की शोर और बढ़ गई और जाडियों से बाहर एक भैंग कर देखने वाला ड्राइगन कूत पड़ा मैक्स और टैमी ने मेरे के हाथों को कसके पकड़ लिया उसे जरा भी आश्चरे नहीं हुआ वास्तों में वो ड्राइगन को देखकर खुश थी डरो मत वो हमारा दोस्त ड्राइगन है वो आपको नुकसान नहीं पहुँचाएगा ड्राइगन जोर से दाढ़ा और अपनी आग से जमेन पर लाठियां जला दी तब चाची मैरी ने जलते हुए मटके पर पानी का बरतन रखा उनके साथ चाई पीते वक्त ड्राइगन बहुत खोश था मैक्स और टैमी आश्चरे में पढ़ गए वो विश्वास नहीं कर सकते थे कि एक ड्राइगन इतना दोस्ताना हो सकता है चाई खत्म होते ही ड्राइगन ने जोर से ड़कार ली फिर आउंटी मैरी के हाथ में केक देख कर वो प्रसन्नता में अपनी पूंच छिलाते हुए करीब आ गिया क्या आप केक खाना पसंद करेंगे ड्राइगन से मैक्स ने बहादूरी से पूछा ड्राइगन के मुँँ में पानी आने लगा अरे नहीं तुम मेरा केक नहीं खा रहे हो डर के मारे कापते हुए मैक्स ने बुला ड्रैगन ने केक एक घोट में निगल लिया और जाडियों में गायब हो गिया वो फिर से कुछ चमकदार पत्थरों के साथ आया और उन्हें बच्चों को दे दिया लगता है ड्रैगन ने आप लोगों को पसंद कर लिया है अपने नए दोस्त द्वारा उपहार दिये जाने की प्रशंसा करते हुए बच्चे खुशी से घर लोटाए ये एक शांत गर्मियों की शाम थी और चाची मैरी मैक्स और टैमी से मिलने आई थी हे बच्चों ये कैम्प में जाने के लिए एक सुन्दर रात है ना कैम्पिंग रात में हाँ कैम्पिंग और घूमना फिरना उसने जवाब दिया आउंटी मैरी अपने डेरे को साथ लाई तो बच्चों ने उसे स्थापित करने में मदद की उस शाम वो अपने तंबू के बाहर घास के तने पर सोए और आसमान में तारों को देख रहे थे मैक्स चाची मैरी ने एक चमकती सितारे की ओर इशारा करते हुई कहा क्या आप उस बड़े लाल तारे को देख सकते हो वही मंगल है मैक्स उपर की सितारों को देखते देखते जल्द ही सो गया ड्रीम लैंड में रहते हुए टैमी अपनी किताबें पैक करने में व्यस्त थी जल्दी करो अपने स्लीपिंग बैक को जल्दी से ढो तभी अंकल बैन अंदर आए सब कुछ क्रम में है इसका समय आपके पास बचा है उन्होंने कहा हफिंग और पफिंग दोनों बहादुर अंतरिक शियातरी अपने बड़े चांदी के रॉकेट से चलते हुए अंकल मैक्स की तरफ निकल पड़े मैक्स और टैमी ने खुद को अपनी सीट पर जकड लिया सभी एंजिन की जाच की उल्टे गिंती शुरू देस, नो, आट, साथ, छे, पाथ, चार, तीन, दो, एक, ब्लेस्ट आफ वो दोनों चिलाए दो बहादुर छोटे अंतरिक्षिया त्रियों ने चमकदार चांदी के रॉकेट को मंगल ग्रह की ओर मूड दिया कुछ मिनिट बाद वो अंतरिक्ष में मंगल की ओर जा रहे थे वहाँ देखो टैमी, वो मंगल है हम लैंडिंग के लिए तयार हो जाते हैं रोजर दाट वो मंगल पर उत्रे और अपनी छोटी खिड़की से बाहर देखा वाँ, हम यहाँ आगरी स्थान पर हैं ये बहुत रोमान चिक है चलो, मंगल ग्रह का अन्वेशन करें दो छोटे अंतरिक्ष यात्रियों ने अपने भारी अंतरिक्ष सूट पहने और मंगल ग्रह की सतह पर पैदल चलने लगे और अपने पैरों की निशान छोड़ने लगे फिर मैक्स एक अंतरिक्ष गाड़ी में बंध हो गया जबके टैमी ने रेत और चट्टानों की एक बाल्टी इकठा की उन्होंने यहाँ वहाँ देखा लेकिन कोई दिखाई नहीं दे रहा था तभी अचानक उन्हें एक जोर से चीक सुनाई दी कैमी जल्दी से एक बड़ी चट्टान की पीछे छिप गया छुप जाओ मैक्स छुप जाओ लगता है कि यहाँ एक अंतरिक्ष जानवर है लेकिन मैक्स खड़ा रहा और हसा ये कोई जानवर नहीं है ये मेरा पेट है मुझे भूख लगी है वो रॉकेट पर वापस चले गए और अपने साथ लाए गए सभी स्वादिष्ट खाने को मंगल पर बैट कर खाने लगे तब मैक्स ने अपनी घड़ी की योर देखा ये समय है कि हम वापस जाएं मैं मंगल गरह पर अपनी उपस्थेति साबित करने के लिए एक जंडा लगाऊंगा ये कहकर टैमी अपने काम में बीद गया आजाओ घर जाने का समय हो गया है अंकल बैन हमरा इंतिजार करेंगे वो अपने अंतरिक्षियान में वापस आ गये और एक विस्फोट के साथ उडान भरी वो प्रूथफी पर वापस आ गये और सुरक्षित रूप से समुद्र में गिर गये हम मंगल गरह से वापस आ रहे हैं एक जंडे को लहराते हुए टैमी खुशी से चिलाया मैक्स ने चिलाते हुए टैमी का हाथ पकड़ा मैक्स एक शुरुवात की साथ उठा और टैमी को चिलाते हुए देखा और आंटी मैरी ने दोनों को दिल से हसाया एक बार एक छोटी से गाओं में जिसका नाम था लोहच दो बच्चे थे मैक्स और टैमी मैक्स और टैमी एक खुब सुरत नीली जील के किनारे एक छोटी सी जोपड़ी में रहते थे अब हर हफ़ते सोमवार को जो मार्की शहर में मार्केट डे था मैक्स और टैमी अपने शौपिंग करने जाते सोमवार को हमेशा की तरह मैक्स अपनी खिड़की से बाहर जाकने से पहले ही वो मार्की के लिए रवाना हो गए खरीदारी के लिए बढ़िया सुभा है हाई वो तो है वो आकाश की ओर देख रहे थे वो तयार होने के लिए गए तब अचानक उन्हें गड़गड़ा हट की आवाज सुनाई दी वो क्या है मैक्स टैमी को संदिक धरूप से देख रहा था यह निश्चेत रूप से मेरा पेट नहीं है तब ही उन्हें फिर से गड़गड़ा हट की आवाज सुनाई दी यह खिड़की के बाहर से आई है मुझे उम्मेद है कि यह बारिश और हमारी खरीदारी यात्रा को खराब नहीं करेगी मैक्स को खुश करने के लिए टैमी ने कहा टैमी और मैक्स अपनी छोटी लाल कार में सवार हो गए और जल्दी ही बाजार गए मार के शहर बहुत दूर एक पहाड़ी पर बसा हुआ था इसलिए उन्हें घर लोटने के लिए पूरा दिन लग जाता था फिर थोड़ी देर बाद वही गड़गड़ा हटकी आवाज सुनाई दी जील के बाहर एक विशाल काई सिर दिखाई दिया ये एक राक्षस था राक्षस जील से बाहर निकलाया और किनारे पर बैट गया मैं बहुत भूका हूँ और मेरा पेट लड़ खड़ा रहा है मुझे जल्द ही नाश्ता खोजने की जरूरत है वो इधर उधर देखने लगा और पास में ही एक मकान भी देखा याहू ये चट मेरे नाश्ते के लिए ठीक रहेगी उसने अपनी लंबी खुर्दरी जीब से चट को चाटा राक्षिस ने मैक्स और टैमी के घर की चट को खाना शुरू कर दिया राक्षिस ने आधी चट खा ली और अपना पेट पाल लिया मेरा पेट भरा हुआ है लेकिन चट के बचे हुए हिस्से को मैं कैसे छोड़ सकता हूँ तो वो बैड़ गया और चट के शेश हिस्से को खा गया ये तो वाकई स्वादेश था दानम ने कहा और अंत में संतुष्ट हो गया उस शाम जब मैक्स और टैमी घर लोटे तो बिना चट के अपना घर देकर हैरान रहे गए अरे बहापने हमारे चट गायब हो गई है ये कैसे हो गया दूर होने पर भायानत तूफान आया होगा शायद मुझे यकिन है कि मैंने आज सुभा गडगड़ाहट की आवाज सुनी तो शायद हुआ भी होगा अब छट की मरमत शुरू करने के लिए बहुत देर हो चुकी है चलो कल सुभा काम शुरू करते हैं आट मैरी के घर चले और अपने लिए एक तंबू ले लेते हैं टैमी ने कहा आंटी मैरी का घर बहुत दूर नहीं था इसलिए वो जल्द से लौट आए और एक तंबू लगा दिया उन्होंने फिर एक कैमफायर जलाया और उसके सामने बैठ गए मैक्स ने स्थिती को बहतर बनाने की कोशिश की यह बहुत अच्छा लग रहा है टैमी ने ताली बजाकर और गाना गाकर मैक्स का साथ दिया उन्होंने संगीत बजाया और कुछ समय के लिए गाना गाया जब तक कि वो सो नहीं गए अब जील के पास में राक्षस पूरी छट खाने की बाद पेट दर्द को लेकर संगर्ष कर रहा था मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है मैं फिर कभी इतना खाना नहीं चाहूंगा भले ही वो कितना ही स्वादिश्ट क्यों ना हो राक्षस दर्द में रोने लगा अगली सुभा मैक्स और टैमी ने छट को मोडना शुरू कर दिया दोनों बच्चों को कड़ी महनत करते देख राक्षस को उनके लिए दुख हुआ राक्षस ने तब मैक्स और टैमी की चुप के से मदद करने का फैसला किया जब वो चाची मैरी के घर पर अपना दोपहर का भोजन करने गए तो राक्षस ने पूरी चट बनाना शुरू कर दिया मैक्स और टैमी अपने घर की चट देखने के लिए घर लौट आये तो वो हैरान थे और जब उन्होंने देखा कि उनके घर के दर्वाजे पर एक पर्ची चिपकी हुई है वो अचम्भित हो गए मैक्स और टैमी बहुत हुश थे दयालू मित्र का सुभाव देखकर वो अनुमान लगाते रहे कि ये कौन हो सकता है लेकिन वो जान नहीं पाए थोड़ी देर बाद उन्होंने एक बार फिर वही गड़ड़ा हट की आवाज सुनी लगता है किसे ने आवाज लगाई हाँ आप सही है या फिर से राक्षिस था लेकिन इस बार वो खुशी से नाच रहा था लंबे समय पहले मार्की शहर के पास किड्ज विले नाम का एक छोटा सा शहर था किड्ज विले शहर की देखभाल बच्चों और उनके पालतु जानवरों द्वारा की जाती थी हाँ बच्चों मैक्स और टैमी किड्ज विले शहर में रहते थे उनके पास एक पालतु सारस था जिसे उन्होंने अपनाया जब वो बहुत छोटा और कमजोर था तब बच्चों ने उसे समत्र के किनारे पाया उन्होंने सारस को देखा और उसका नम सिल्वैस्टर रखा मैक्स और टैमी एक घर में विशाल घड़ी टावर के किनारे रहते थे बहुत उपर एक बड़ी गोल घड़ी थी जो कभी टिक नहीं पाती थी और हमेशा सबसे सटीक समय दिखाती थी चोकि मैक्स और टैमी वहीं पर रहते थे इसलिए घड़ी की नियमित घुमावदारी उनकी जिम्मेदारी थी एक साल बीद गया और टैमी, मैक्स और सिल्वेस्टर घड़ी पे चड़कर कांटों को हिलाने लगे घड़ी ने जादू की तरह काम किया, इसने डॉट पर हर घंटे काम किया फिर एक दिन मैक्स ने अपनी घड़ी की तरफ देखा, मैक्स ने गर्व से कहा हमारी घड़ी हमेशा समय पर होती है, यह हर घंटे के बिंदू पर जहकार दी है, लेकिन वो मेरी समस्या नहीं है समस्या, आपको कोई समस्या है लेकिन मैक्स का जवाब नहीं था और टैमी चुप था एक घंटे बाद घड़ी में 11 बज गए और इसे किड्स विले में जोर से सुना जा सकता था मैक्स ने अपनी घड़ी की ओर देखा हमेशा की तरह, हमेशा की तरह लेकिन वो समस्या नहीं है समस्या क्या है सिल्वेस्टर चिलाया, काफी उल्जन में है मैक्स ने सिल्वेस्टर और उनकी घड़ी को देखा उसने अपनी घड़ी निकाली और सिल्वेस्टर की टांग पर रख दी मैक्स ने कहा ओहो, सिल्वैस्टर, मुझे अब घड़ी की कोई समस्या नहीं है, आपका धन्यवाद, मैं कल अपने गाओं के घर जा रहा हूँ, तब तक तुम टावर घड़ी को घुमाते रहना सिल्वैस्टर को आश्चरे हुआ, और इससे पहले कि वो घड़ी की चावी सौंपते, और मैक्स को बोलने के लिए अपनी चोच खोल पाते, सिल्वैस्टर ने पूछा मैं टावर के उपर जाकर घड़ी के काटों को कैसे हिला सकता हूँ? सिल्वैस्टर शहर का सबसे ठंडा सारस था, लेकिन अब वो चिंतित था उनके दोस्ट उनसे बात करना चाहते थे, लेकिन वो दुखी होकर चले गए जल्द ही दीन बीद गया और घड़ी को हवा देने का समय आ गया सिल्वैस्टर टाउन हॉल में चले गए और बहुत चिंतित दिख रहे थे उनके दोस्ट जो पहले से ही वहाँ थे, उसने उनसे बात करनी की कोशिश की, लेकिन उन्होंने उसे चुप कराया सिल्वैस्टर के दोस्तों ने उनसे फिर से बात करनी की कोशिश की, उसने दोनों को रसी से बांध दिया, फिर उसने विशाल सिड़्ी को टावर के खिलाफ खड़ा कर दिया, लेकिन ये काफी लंबा नहीं था सिल्वैस्टर ने अपना सिर्ष शरम से नीचे कर दिया, क्योंकि ये पहली बार होगा जब घड़ी बंध होने वाली थी और ये उसकी वज़े से हो रहा था तब उनके एक दोस्त ने कहा, तुम एक मुर्ख सारस हो, मैक्स ने आपको घड़ी को हवा देने के लिए कहा, क्योंकि वो जानता है कि आपके पास एक पंख है और आप टावर तक उड़ सकते हैं अपनी सारी चिंता में सिल्वैस्टर भूल गया कि वो टावर के उपर तक उड़ सकता है और घड़ी को हवा दे सकता है सिल्वैस्टर ने महसूस किया कि उन्हें शान्त रहने और एक कार्य करने के लिए स्पष्ट रूप से सोचने की आवश्यक्ता है ये क्रिस्मस के बाद का शनिवार था और मैक्स और टैमी चाची मैरी के घर सोने के लिए जा रहे थे देर शाम तक मैक्स बिलकुल सो नहीं सका इसलिए चाची मैरी बिस्तर पर लेटते ही उनके पास बैठ गई आउंटी मैरी, क्या आप हमारे लिए क्रिस्मस में मिली इस किताब को पढ़ सकती है? हाँ, क्यों नहीं? वो कहानी पढ़ने लगी एक बार की बात है, जानवरों के सामराज में तीन सुवर थे वो एक छोटी सी जोपनी में रहते थे अब उनके पडोस में एक चालाग भीडिया रहता था वो उन्हें हमेशा खाने के लिए पकड़ने की कुशिश करता था एक दिन तीन सुवर बाजार जा रहे थे जब भीडिया दोड कर आया लेकिन उसने उन्हें देखा भी नहीं ये अजीब है उसने हमें नोटिस भी नहीं किया ये वास्तों में बहुत ही अजीब है वो किसी तरह जल्दी में लगता है उसका अनुसरन करते हैं तो जिग्यासा से भरे तीन सुवरों ने भेडिये का पीछा किया पहला सुवर तेजी से भागा और फिर अचानक रुख गया और अपने पैरों से अन्य दो सुवरों को फेंग दिया उन्होंने बस्टाउप पर उसे देखने के लिए एक कोने से बाहर जांका शाहिद वो दूर जा रहा है और वो हमें फिर कभी परिशान नहीं करेगा हाँ मुझे आशा है लेकिन ये बहुत बहुत अजीब है वास्तों में मुझे आशा नहीं लगता देखो एक और बेडिया बस से नीचे उतर रहा है नमशकार दीदी मुझे उमीद है कि यातरा सुखद थी ये उसकी बहन थी जो उसे मिलने आई थी हाँ वो तो था उसके तेज दाथ सूर्या के किर्नों की तरह चमक रहे थे वो बहुत भैंकर दिखती है उसके दाथ और पंजी देखो सच में बहुत मजबूत है वो मुझे तो वो ठीक लग रहे है क्या मैं उनके पास जाके उन्हें नमस्ते कहूं अरे नहीं नहीं इस तरह की कोई हरकत मत करना तीसरे सूर्य ने दूसरे सूर्य को डंडा मारते हुए कहा चलो घर चलो इससे पहले कि हम उसका रात का खाना बन जाए दूसरा सूर लगभग नीचे गिर गया रात के खाने के बारे में उनके विचार से तीनों डर गए और भेडी के करीब आने के डर से वो घर भाग गए जब वो घर पहुँचे तो डर के मारे सांस भी नहीं ले पा रहे थे अगर वो हम पर हमला करे तो हम क्या करेंगे हमें जीवित रहने के लिए एक योजना के बारे में सोचना होगा सूवर ने सोचा और सोचा याओ मेरे पास एक योजना है उन्होंने योजना के बारे में बात की और आजमाने के लिए सहमत हुए ये एक चांदार योजना है उन्हें पूरा यकिन था कि योजना अच्छी तरह से चलेगी अगली सुभा तीनों सूर मिस्टर भेडिये की कुटिया में गए मिस्टर भेडिया बाहर आये और दर्वाजे पर अपनी शिकार को देखकर हैरान रह गए आज मेरा भाग ये शाली दिन है मिस्टर भेडिया तीन सूरों को पकड़ने वाले थे तभी उनकी बेहन दर्वाजे पर दिखाई दी रुको ये फूल तुम्हारे लिए है बेहन भेडिया मेरे लिए क्यों धन्यवाद ये सबसे सुन्दर फूल है आप इस शहर में एक अती थी है इसलिए आशा है कि आपको एक सुखत प्रवास मिले बेहन पंजे हिलाने की कोशिश कर रही थी लेकिन उसने उसके तीखे नाखुन पकड़ लिए ये चोकलेट तुम्हारे लिए है बेहन भेडिये की बेहन को कुछ स्वादिष्ट चोकलेट सौंब दिये कितनी प्यारी और फलो की ये टोकरी ये आपके और आपके भाई के लिए है धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद किसी ने भी मेरा इतना सुन्दर स्वागत कभी नहीं किया अगले दिन भेडिये की बहन अपने भाई के साथ सूर की जोपड़ी में चली गई भाई चलो अब तुम मेरे नई दोस्तों की मदद करो अरे नहीं उसने भेडिये से तीनों सूरों का सभी काम करवाया उसने छट को साफ किया, बाड को चित्रित किया और यहां तक की घास भी कटवाई ये मेरे प्यारे दयालू और आकरशक दोस्तों को धन्यवाद करने का मेरा तरीका है उसकी योजना काम कर गई अब दुष्ट भेडिये फिर कभी सूरों पर हमला करने के बारे में नहीं सोचेंगे उसकी बहन के उदार मित्र, सूर, खुशी से और बिना किसी डर के रहते थे